देखिए, जिन स्त्रियों का गर्भ नहीं बन पाता है, यानी कंसीव नहीं कर पा रहे हैं, कोई समस्या नहीं है उनको, शारीरिक रूप से कोई दोष बाधाएँ नहीं हैं उनके शारीरिक रूप से और लग्न के हिसाब से, कुंडली के हिसाब से, तो आज उनको हम इस वीडियो में कुछ मुख्य जानकारी देंगे। और ये मदार की जड़ का उपाय होता है, आंकड़े का जड़ काफ़ी प्रसिद्ध उपाय है, एक अद्भुत उपाय है। और इसको अगर आप सही ढंग से करते हैं तो निश्चित रूप से एक से दो महीने में स्त्री का गर्भ स्थिर हो जाएगा। आप जितना भी परेशान हो और एक बार ये उपाय करके देखिए, इसका लाभ आपको मिलेगा। देखिए, इसका तरीका हम आपको बता दे रहे हैं। और ये आप देख रहे हैं, ये मदार का पौधा होता है और इसकी जड़ आप देख रहे हैं, ये इसकी जड़ होती है। इसी का प्रयोग आपको करना है। जैसे आप पौधे को जड़ से उखाड़ लीजिए और ये इतना भाग आपका जड़ का होता है, इसी को आपको प्रयोग करना है। सबसे पहले आपको इस जड़ को निकाल लीजिए इसमें से, और इस जड़ को निकालने के बाद आपको एक जैसे छोटा सा आ, कपड़ा हो, उस कपड़े को आप ले लीजिए। ये जड़ काफ़ी मजबूत होती है तो निकलती नहीं है। इस जड़ को आप निकाल कर, और जैसे आपने इस जड़ को निकाल लिया, तो इस जड़ को निकालने के बाद आपको एक छोटा सा कपड़ा लेना है, लाल रंग का या पीले रंग का, कोई भी कपड़ा आपको मिल जाए, तो उस कपड़े में इसको आपको लगाकर, यानी जैसे इसकी एक ताबीज की तरह आपको बनानी है, और उस कपड़े में इसे लगाकर उसे सुई धागे से सिल लीजिए। और उसी में आपको एक जैसे कमर में बांधना है इस तरीका, तो कमर की साइज के हिसाब से एक लाल या काला धागा प्रयोग करें और उसकी नौ दोहर बना लीजिए। जैसे आप धागे को दोहर के डबल कर लेते हैं, तो उसी तरह से नौ दोहर आपको, यानी नौ धागा आपको एक साथ एक लवर में बनानी होती है। और उस कपड़े में उसे फिट कर दीजिए, उस जो ताबीज़ आपने बनाई है उसे आप फिट कर दीजिए। इसके बाद इसको चाहिए कि जैसे आपके घर के आसपास कोई शिव जी का मंदिर हो, तो उस मंदिर में जाकर ये जो आपने ताबीज़ बनाई है, इस ताबीज़ को आप शिव मंदिर पर अर्पण करें और उनसे भगवान शिव से प्रार्थना करें कि इस मदार के जड़ से किया गया उपाय आपके लिए सिद्ध हो और भगवान शिव को आप प्रसन्न करें, उनकी पूजा करिए, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप कर लीजिए। इसके बाद आप रात्रि में गर्भधारण के पहले इस ताबीज को, यानी इस जड़ को अपनी कमर में बांध लें, यानी स्त्री को अपनी कमर में बांधना होता है, और उसके बाद आप रिलेशन की प्रक्रिया कर सकते हैं। प्रतिदिन आप ये, मतलब जब तक आप रिलेशन रखें तब तक आप ये कमर में बांध कर रखिए, और जैसे आपके रिलेशन की प्रक्रिया खत्म हो जाती है तो कमर से खोल कर आप इसको घर में कहीं भी सुरक्षित स्थान पर रख दें। अगर जैसे एक महीने में आप कंसीव नहीं कर पा रहे हैं तो दोबारा फिर आप जब डेट आती है ऋतुकाल के बाद, फिर आप उसको बांध लीजिए और छठवें दिन से आपको गर्भधारण की प्रक्रिया करनी है। एक उत्तम संतान प्राप्ति का योग भी प्राप्त होता है और जो समस्या कंसीव को लेकर होती है वो दूर होती है। ये बहुत ही बड़ा अद्भुत चमत्कारिक उपाय होता है। देखिए, ये मदार की जड़ जो होती है, पौधा होता है, दुर्लभ होता है, कहीं कहीं कई लोगों के पास उपलब्ध नहीं होता है, मिलता नहीं है जैसे। और अगर आप इसकी सही पहचान जानते हैं तो आप इसको प्राप्त कर सकते हैं। अधिकतर कैसे कई जगहों पर मिल जाती है और जिसको इस जड़ की आवश्यकता हो तो वो हमसे संपर्क करके इस जड़ को ले सकते हैं। हम।